Jammu Kashmir police constable exam की अगर हम बात करें तो एग्ज़ाम जो है वो ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे आपने देखा क्वेश्चन पेपर को देखा कि क्वेश्चन पेपर का लेवल क्या है और I hope आप सभी का पेपर अच्छा हुआ हो, क्योंकि पेपर में ज़्यादा डिफ़िकल्टी हमें देखने को नहीं मिली है। ओवरऑल एग्ज़ाम का लेवल क्या था पूरे क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करेंगे, उसके बाद हमारी वीडियोस जो होंगी आपको सेक्शन वाइज पे हम आपको उनके आंसर बताने की कोशिश करेंगे, जिसमें आपके कौन कौन सी सेक्शन होगी, रीजनिंग की सेक्शन होगी, मैथ की सेक्शन होगी और जे एन के जी के की। ये तीन सेक्शन आपको हमारे एंड से प्रोवाइड की जाएंगी आपको उनकी डिटेल, क्योंकि आंसर के में तो आपको इनके आंसर मिल जाएंगे, बट आंसर कैसे बनता है, कैसे आंसर इसका आया, वो चीज़ें सारी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो कि इंडिया बिकम रिपब्लिक ऑन, यानी कि रिपब्लिक डे के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया डायरेक्टली। फर्स्ट क्वेश्चन जिसने ये देखा होगा उसके अंदर बहुत बड़ा एक कॉन्फिडेंस आ चुका होगा, कॉन्फिडेंस आ चुका होगा कि नहीं यार पेपर इजी है। बट मैं आपको बता दूं पेपर इजी नहीं था, ठीक है। पूरी बात यहाँ पे हम डिटेल से करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले जो सेक्शन हमें देखने को मिली हमारे पास बी सेट है, तो फर्स्ट के 25 जो क्वेश्चन थे यहाँ पे आपने देखे, नहीं, मतलब कि सीधी सी बात है, मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो जी जीके का जो लेवल क्वेश्चन थे, यानी कि जो सिलेबस था सारे मतलब उसी में से पूछे गए थे। जैसे यहाँ पे पूछा गया था कि who was the first India to receive the Nobel Prize, first Indian जिसको नोबेल प्राइज़ मिला वो कौन थे। यहाँ पे क्वेश्चन हो गया फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कौन थे। उसके बाद what is the title autography, Major Dhyanchand की ऑटोग्राफी का नाम बताओ, यानी कि बुक्स और ऑथर के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आपको दिए गए थे, ठीक है। बाकी आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन से भी क्वेश्चन थे। First women governor of the state free India कौन थी, तो ये आपको पता ही है। उसके बाद what is a junta, ये चीज़ें देखो थोड़ी सी मतलब कि डीप ही थी यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं पूरी ओवरऑल बात करूँ, जो यहाँ पे जीके जो थी, यानी कि जो 25 मार्क्स वाली जीके थी, ये जो सेक्शन थी मैं आपको बता दूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चन इसके ईजी थे और ये ओवरऑल इसकी बात करें तो मॉडरेट थे, ठीक है। ओवरऑल बात नहीं करेंगे, मतलब इसकी सेक्शन की ओवरऑल बात करें तो इजी टू मॉडरेट कहलाई। उसके बाद आती है जम्मू कश्मीर की। तो जम्मू कश्मीर की जीके जो थी, आ, देखो फर्स्ट क्वेश्चन जो था 26 वाला, ये क्वेश्चन ईजी था। क्वेश्चन नंबर 27 जो था ये थोड़ा सा आपके लिए मॉडरेट रह सकता था, क्योंकि अगर आपने इसका कंसेप्ट नहीं पढ़ा था, ठीक है। <clears throat> सीधी सी बात है, यहाँ पे अगर आप ऑप्शन एलिमिनेट भी करते तो भी आंसर इसका मार्क कर सकते थे। देखो पहला ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, N H P C N T P C, ये तो था नहीं, बल्कि जो डाउट था एन टी पी सी वाला ये भी हमारा गलत हो जाता, तो ऑप्शन बी और सी ही हमारे पास बच, बी और डी बचता, जिससे हम आंसर को मार्क कर सकते थे। अब ये जो मैंने देखो कि मैंने हर महीने हर बार मैंने आपको करंट अफेयर्स करवाए हैं, तो यहाँ पे करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछ लिया गया था।
करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ से आपको अरेंजमेंट बोला गया था कि जो जम्मू कश्मीर में चीज़ें हुई हैं, सदर रियासत डेजिग्नेटेड हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू कश्मीर अडॉप्ट किया गया, ये मतलब की चीज़ें कब हुई उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद स्टेटमेंट वाले मतलब दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए गए थे। ये क्वेश्चन भी थोड़ा आपको मॉडरेट लेवल का लग सकता था और ये भी आपको अगर आपको ट्वेंटी नाइन हिस्ट्री वगैरह पढ़ी है तो आपके लिए ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन ईजी होना बनता था। बाकी ये जीडी मेला तो आपको पता ही रिसेंटली अभी हुआ है नवंबर के मंथ में। Local Kashmiri term for saffron और कैश क्रॉप। देखो अगर आपने हमारी एक बुक थी जो JK practice द्वारा लॉन्च की गई थी, उसमें से ये क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा हूँ, डायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछा गया है, इसका कौन कौन इसका आंसर था। ये फर्स्ट चीफ मिनिस्टर की बात करें जम्मू कश्मीर की, ये कौन थे, ठीक है। उसके बाद बनिहाल टनल के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया था। मतलब स्टेटमेंट के मैं आपको बता दूँ तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं। थर्टी फाइव क्वेश्चन पे देख सकते हो कि second largest fresh water lake of Asia की situated on the foot hill of Harmukh mountain, ठीक है। तो अगर आप इसको गूगल क्वेश्चन करोगे तो देखो सर सर सुरीन सर नहीं है, इसका आंसर था बुलर लेक, ठीक है। तो Wular is the right answer, okay. तो जो फर्स्ट है एशिया की तो वो बैकाल लेक है। उसके बाद आती है मैथ की सेक्शन। देखो जम्मू कश्मीर की जीके की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे ऐसे देखो तीन से आ, तीन क्वेश्चन ही बोलेंगे हम। तीन क्वेश्चन जो थे एक मॉडरेट लेवल के थे, बाकी क्वेश्चन थोड़े जो सात क्वेश्चन थे वो इजी लेवल के थे। इजी उनके लिए थे जिन्होंने कंसेप्ट पढ़ा था, सीधी सी बात है। कई बार होता है ना क्वेश्चन घुमा फिरा के दे दिया जाता है, ये क्वेश्चन सही है अपने आप में, बट थोड़ा डिटेल से उसको क्वेश्चन पूछ लिया कि बताओ ये इसका तो पहली स्टेटमेंट तो सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या हो जाती है, गलत हो जाती है, ठीक है। पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है क्योंकि ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी जनरल इसका नाम, मतलब इसके बारे में डिटेल से डिस्कशन करेंगे अलग वीडियो में। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि मैथ के क्वेश्चन, देखो मैथ के क्वेश्चन अब सॉल्व करके ही इन चीज़ों के बारे में पता चलता है। मैथ को भी हम ईजी नहीं मानेंगे यहाँ पे, तो मैथ का जो लेवल था वो कुछ क्वेश्चन ईजी भी थे, मतलब कि नौ से दस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आप कर सकते थे, ठीक है। नौ से दस क्वेश्चन आप कर सकते थे, बाकी क्वेश्चन कह सकते हो कि चार से पाँच छः क्वेश्चन जो थे वो आपके मॉडरेट लेवल के थे, जो टाइम टेकिंग थे, कैलकुलेशन पे बेस पे थे, ठीक है। <clears throat> बाकी इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे, डिस्कशन करेंगे हम डिटेल वीडियो में। बाकी मैं रीजनिंग की बात करूँ तो ये क्वेश्चन जो था आपका टाइम ले सकता था, बट ये डुएबल था। क्वेश्चन नंबर 53 भी बहुत ईजी क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 54 भी ईजी था, 55 भी ईजी था, 56 भी ईजी था। मतलब ये सारे क्वेश्चन जो रीजनिंग ऑलमोस्ट मुझे ठीक लगी है, जितनी भी रीजनिंग है वो ठीक लगी। अब कंप्यूटर का मैंने यहाँ पे इतना नहीं देखा है, तो कंप्यूटर का भी आ, बताया जा रहा है कि थोड़ा बहुत ठीक ही था। ओवरऑल अगर इस एग्ज़ाम की हम बात करें, <clears throat> English भी बोला जा रहा है कि थोड़ी बहुत तो ठीक थी, मतलब कि यहाँ पे देखो डी डी यू जो है वो कौन सा बना हुआ, मतलब इससे इस तरह से चीज़ें पूछी गई थी। अब देखो आप बोलोगे कि घर पे बैठ के तो सर तो पेपर सबको ईजी लगता है, क्योंकि एग्जाम में बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, आता जाता क्वेश्चन भी क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। बट ये सिनोनिम एंटोनिम जो पूछे गए थे ना, ये बहुत मतलब मैं तो, तो डिफिकल्ट लेवल का कह सकते हो, जिसकी वोकैब अच्छी होगी वो इसको कर सकता था। इडम फ्रेसेस पे भी क्वेश्चन पूछे गए थे। और ओवरऑल अगर हम एग्ज़ाम की बात करें, सीधी सी बात है, ओवरऑल एग्ज़ाम की अगर हम बात करें तो एग्ज़ाम का जो लेवल था वो क्या था, मॉडरेट लेवल था, ईजी नहीं था ये एग्ज़ाम, ईजी नहीं था। देखो कुछ सेक्शन मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि कुछ सेक्शन आपके बहुत ईजी होंगे, कुछ आपके डिफिकल्ट होंगे। मैथ और रीजनिंग मतलब कि बहुत ठीक था, मतलब काफ़ी हद तक ठीक था। इसमें आप लोग ना, मैं सीधी सी बात बोलूँ, रीजनिंग में आप नौ के नौ क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट कर सकते थे, जिसके मैथ में से नौ से दस क्वेश्चन भी ठीक हो रहे हैं, यानी कि जिसका एटीन नाइनटीन स्कोर भी है ना, वो मतलब कि बिल्कुल मैथ और रीजनिंग में परफेक्ट है, ठीक है, उसकी कोई वो नहीं है। ये है कि जिसके दस ठीक हो रहे हैं वो तो फिर बहुत ही नीचे आ चुका है, क्योंकि ये इसमें आप स्कोर अपना बढ़ा सकते थे, क्योंकि मैथ और रीजनिंग में, मैथ में ही बच्चे थोड़े बहुत गिरेंगे, क्योंकि रीजनिंग बहुत ईजी था। और ओवरऑल बात की मैंने बात करी कि मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन पेपर था, और आप बताइएगा कि आपने कितना अटैम्प्ट करा। अभी तक आंसर की का कोई अपडेट नहीं है, मैं भी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो अभी तक कोई अपडेट नहीं है, उसके बाद हो जाए पता नहीं। एक्सपेक्टेड cut off की मैं बात करूँ ओपन मेरिट वालों के लिए, ओपन मेरिट में देखो आपको पता है कि वन रेशो सिक्स में इसकी जो होती है शॉर्ट लिस्टेड होने आपके फिजिकल के लिए। तो जिन बच्चों का भी स्कोर मैं बता दूँ कि सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव के बीच में लाइक कर रहा है, ये मैंने मे भी ज़्यादा या कम बोल दिया गया हो, plus two plus minus two plus two ऊपर नीचे हो सकता है। मे बी ये मुझे क्यों ना क्यों मुझे कि safe score लग रहा है, हो सकता है इससे नीचे भी आ जाए, क्योंकि देखो ये होता है कि भले ही दो लाख ढाई लाख बच्चों ने पेपर दिया है, बट तैयारी जो होती है वो हज़ारों की होती है, लाखों की नहीं होती। तो ओवरऑल की अगर मैं बात करूँ तो सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव मुझे इसका cut off expected लग रहा है, मे बी इससे ऊपर नीचे जा सकता है, बट ये फाइनल की मैं बात कर रहा हूँ, और इससे नीचे भी जा सकता है। कैटेगरी वाले अगर आप कहीं ना कहीं मतलब कि मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा कि अगर आप मतलब कि सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री भी प्लस हो, हो सकता है मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ cut off, इससे मतलब नीचे भी जा सकता है, मतलब एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो सिक्सटी प्लस आप आपको सेफ मान सकते हो कैटेगरी वाले, जो ओपन कैटेगरी वाले वो सेवेंटी अगर ऊपर हैं या सिक्सटी एट भी ऊपर हैं तो मैं भी सेफ है अपने आप को, मतलब कि आप फिजिकल के लिए जा सकते हो। फिजिकल के लिए मैं आपको बता दूँ कम से कम कम से कम मार्क्स वाला भी फिजिकल के लिए बुलाया जा सकता है, अगर पेपर में कोई गफला नहीं है। मैं ओपनली ये चीज़ बोलता हूँ, अगर पेपर में कोई गफला नहीं है, पेपर में अगर कोई करप्शन वगैरह कहीं दिखने को मिलती है तो फिर तो cut off obviously sky touch कर ही सकता है। तो इस वीडियो में हम इतना ही एनालाइज करेंगे, बाकी आप देख लीजिएगा आपका स्कोर कितना है। देखो दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, एक्सपेक्टेड है, उम्मीद कर सकते हैं कि देखो हमने जो आज तक एक्सपेक्टेड करा है एग्जाम में वैसा ही हुआ है, ठीक है, तो वैसा ही cut off हमने देखा, हमने <clears throat> eighty five to eighty eight cut off expect किया था ओपन मेरिट वालों के लिए पंचायत सेक्रेटरी के एग्ज़ाम में, फाइनल में क्या होता है कि एट्टी एट का CUT OFF किया था ओपन मेरिट वालों का, और कैटेगरी वालों के लिए हमने बोला था कि सेवेंटी नाइन से एट्टी फाइव के बीच में भी हो तो तभी भी आप क्या हो, सेवेंटी नाइन प्लस हो तो ठीक हो, क्योंकि बाद में देखा था कैटेगरी वालों का, एससी वालों का तो एट्टी किया था, ठीक है ना। ये चीज़ें जो है कैटेगरी वाले हो तो मैंने तब भी बता दिया, आप इतना चलते हैं। बाकी मिलेंगे आपसे अगली वीडियोस में जो भी हम आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन लेक्चर की प्रोवाइड करेंगे। So take care guys, demotivate नहीं होना, एक्सपेक्टेड CUT OFF है, मतलब इतना बताया जा रहा है तो ये चीज़ नहीं है कि हो सकता है मैंने सेवेंटी ज़्यादा बोल दिया, हो सकता है पेपर का लेवल ज़्यादा मॉडरेट हो, क्योंकि मैंने देखो इंग्लिश और कंप्यूटर को मैं ज़्यादा नहीं देख पाया हूँ, मैंने मेरी सेक्शन वो है ही नहीं है, इसलिए मैंने इतना ज़्यादा उन पर गौर नहीं करा है। तो मैं भी मतलब कि आते जाते क्वेश्चन एग्जाम में गलत हो जाते हैं तो बड़ी बात नहीं है, ठीक है गाइस। ज़्यादा वो नहीं होना, अपने डिमोटिवेट नहीं होना है। देखो जो होगा वो आपको मिल जाएगा, जो नहीं होगा वो आपको कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। So take care guys.